तो आज की ताजा कवर मैं लेके आया हूँ कि क्या PUBG Mobile को डरना चाहिए, क्या उनकी भेंट गिली होनी चाहिए, COD Mobile Call of Beauty Mobile Games से, तो मैं आज इसके बारे में सारी जीज़ें आपको बताऊंगा, COD Mobile Games के बारे में लॉंगडाउन के बाद क्या effect पड़ा है इस गेम को और क्या आप बस इस वीडियो को शेयर करें और नीचे चैनल को सब्स्राइब करें और इस वीडियो पर लाइक ठोक दें, so welcome to मैं चैनल जिसका नाम है टेक्निकल वेक्निकल आज का trending hot topic है, call of duty ऐसा क्या हुआ था कि और सारी जो गेम्स हैं उनको डर लग रहा है कि अब COD ही हमारा सारा revenue ले जाएगी तो मैं आपको बता देता हूँ, lockdown के चलते बहुत सारी चीज़े ऐसी revolve हुई है, COD ने जैसे कि बहुत सारी जगह से अपना हाथ खीच लिये थे चाइना से पर फिर से COD चाइना में जाकर अपनी application रिलीज कर रही है एक बहुत ही बिलकुल official खबर आई है जैसे कि इसने डैनियल ने अपने Twitter account handle पर officially डाला है कि mainland China में official launch होने वाला है Call of Duty का जो की October 20 को है और बताऊं तो 46 million people जो है उन्होंने पहले से ही register कर लिया है इस game को from China और Asia में अगर मैं बताऊं तो ये game publish की गई थी Garina और Timmy Studio में और अब जब चाइना में release हो रही है तो ये game publish की जारी है by Tencent और Timmy Studio, Tencent चाइना की ही company है और mainland China से इसकी शुरुवात होने वाली है तो अब तक वैसे मैं बता दूँ इस game के बारे में, call of duty के बारे में according to the reports by app any, जो users हैं वो nearly 1 billion hours, 1 billion hours, सिर्फ android version का मैं बता रहा हूं spend कर चुके हैं इस game को खेलते खेलते, ये सिर्फ call of duty mobile है, हम सब ने इसका PC version तो खेला ही है और according to the report, 100 million downloads हो चुके हैं Android और iOS store से, बिल्कुल विदिन 20 दिन, launch के 20 दिन के अंदर ही 100 million downloads होए थे, इस application के अगर मैं दिखाऊं तो PUBG mobile को 100 दिन लगे थे, 100 million downloads करने के लिए, और ऐसे ही जो बहुत ही high end game है, जो fortnite है, उसको 643 दिन, nearly 2 years लगे थे, एक 100 million milestone पहुचने के लिए अगर मैं इसका growth rate बताऊं तो यह equal to है Pokemon Go, जिसको सिर्फ 19 दिन लगे थे, और हमारी इस COD call and duty को सिर्फ 20 दिन लगे हैं, 100 million downloads में, मैं इसका आपको graph दिखा दूँ, तो यह देखिए, जो COD है, वो 5 times faster है PUBG से, जिसने 100 million downloads बहुत ही जल्दी launch के कर लिए हैं, और ऐसे ही 11 times faster है Candy Crush जो Candy Crush गेम हम लोग खेल चुके हैं बहुत सारी, और 32 times faster है एक और गेम से, यह graph आपके सामने में दिखा रहा हूँ, यह रही Call of Duty की official play store की screen shots यहाँ पर मैं दिखा सकता हूँ, यह देखिए, कितने million downloads हो चुके हैं, अगर आप download करना चाहते हैं, Call of Duty को तो download कर सकते हैं, description मे मैं इसका link देदूँगा for iOS and for Android, अगर आप ऐसे ही updates रोजाना चाहते हैं, तो इस वीडियो पे comment करें, अगर आप इस वीडियो को पसंद कर रहे हैं, तो आप please मुझे like ठोकिए, एक like से हमें बहुत ही जादा motivation मिलती है, और वो motivation सारी हम अगली next videos में लगा देते हैं, मैं आ किए.